हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग केक piping gel बनाएंगे। जो केक के ऊपर हम Icing करते हैं जेल से, वो वाली जेल आज हम लोग बनाने वाले हैं। और मैंने पहले भी इसकी रेसिपी शेयर की थी, पर काफ़ी कुछ डाउट्स थे और उस मेथड में थोड़ा सा टाइम लगता था। तो आज मैं आप लोगों के लिए और भी ज़्यादा ईजी वे लेकर आई हूँ, जिससे बहुत ही आसानी से आप किसी भी कलर की, किसी भी फ्लेवर की piping gel घर पर ही बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आता है या थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगता है तो प्लीज़ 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 मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए जल्दी से देखते हैं कि ये piping gel हमें किस तरीके से बनानी है। तो piping gel बनाने के लिए एक पैन में हमने लिया है तीन चौथाई कप जितना पानी। आप किसी भी कटोरी से या कप से मेजरमेंट कर सकते हैं। गैस को हमने अभी ऑफ ही रखा है। घर की जो स्पून होती है ना, उसकी उसी चम्मच से हमने दो बड़े चम्मच भर करके इसमें शुगर ऐड कर दी है। इसके बाद में उसी चम्मच से नाप करके एक चम्मच हमने लिया है कॉर्नफ्लावर। आप इसकी जगह पर अरारोट का यूज़ भी कर सकते हैं। गैस को हमने अभी भी बंद किया है। उसी चम्मच से नाप करके थोड़ा सा विनेगर इसमें ऐड कर दिया है। इसकी जगह पर आप नींबू का रस का यूज़ भी कर सकते हैं या फिर सिट्रिक एसिड का यूज़ भी कर सकते हैं। सभी चीज़ों को एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे जिससे कि कोई भी लम्स इसमें नहीं पड़ेगा। इसी मेथड से आप बनाइएगा, बहुत ही आसानी से बन जाएगी, बिल्कुल भी लम्स इसमें नहीं पड़ेंगे। अब हम गैस को ऑन कर देंगे और एकदम लो फ्लेम पर हमें इसको पकाना होगा। थोड़ी देर में आप देखेंगे कि इसका जो कलर है ना वो एकदम ट्रांसपेरेंट सा हो जाएगा, यानी कि एकदम ट्रांसलूसेंट सा जो कलर होता है ना, बिल्कुल वैसा ही इसमें आ जाएगा, जैसे कि Neutral Gel जो होता है उसका होता है। तो आप देख रहे हैं काफ़ी ट्रांसलूसेंट सा हो गया है, एकदम प्यारा सा कलर इसका आ गया है, एकदम पानी जैसा लग रहा है। तो अब हम इसको थोड़ी देर और पकाएंगे, हल्का सा इसके गाढ़ा होने तक, लगभग दो तीन मिनट में ये बनकर तैयार हो जाता है। ज़्यादा टाइम बिल्कुल नहीं लगेगा। और आप देख रहे हैं किस तरह से इसकी कंसिस्टेंसी चेंज हो रही है। ये देखिए आप, एकदम गाढ़ा गाढ़ा सा हो रहा है और एकदम ट्रांसपेरेंट लग रहा है बिल्कुल। तो अब हम क्या करेंगे, गैस को बंद कर देंगे इसी स्टेज पर आकर और इसको बिल्कुल हमें ठंडा होने देना है। तो ये देखिए ठंडा होने के बाद में ये और भी ज़्यादा गाढ़ा हो गया है। देख रहे हैं इसकी कंसिस्टेंसी किस तरीके की हो गई है। लगभग जब आपका शुगर मेल्ट हो जाती है उसके बाद आपको दो मिनट के लिए इसको और पकाना है और जब तक उसके बाद में ये तैयार हो जाएगा। अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं फूड कलर। मैंने यहाँ पर रेड रोज़ इमल्शन का यूज़ किया है। आप इसके जगह पर फूड कलर भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि मुझे इसको थोड़ा सा फ्लेवर भी देना है, इसलिए अगर आप फ्लेवर देना चाहते हैं तो इमल्शन यूज़ कर लीजिएगा, नहीं तो आप फूड कलर का यूज़ भी कर सकते हैं। और अगर आप पाउडर फॉर्म वाली फूड कलर का यूज़ कर रहे हैं तो थोड़ा सा पानी ऐड करके उसके बाद उसको यूज़ कर लें। तो आप देख रहे हैं इसकी इस वक्त जो कंसिस्टेंसी है एकदम परफेक्ट है। तो अब आप इसको क्या कर सकते हैं, किसी भी एयर टाइट कंटेनर में भर करके फ्रिज में रख दीजिए। दो तीन महीने तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है, आप इसको कभी भी यूज़ कर सकते हैं। अब जैसे अगर आप इसको यूज़ करना चाहते हैं और उस टाइम पर अगर इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी थिक हो जाती है, क्योंकि रखा रखा ही थोड़ा गाढ़ा हो जाता है, तो आप इसमें थोड़ा सा एक दो टेबल स्पून गर्म पानी ऐड कर दें और उसके बाद मिक्स करके इसको आप यूज़ कर सकते हैं। बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी, बहुत ही आसानी से स्प्रेड हो जाता है पूरे केक पर।
और बहुत ही अच्छा इसका टेस्ट भी आता है। अगर आप इसको कोई फ्लेवर देना चाहें तो आप फ्लेवर दे लीजिए, नहीं तो आप इसमें सिर्फ फूड कलर का ऐड भी कर सकते हैं, क्योंकि हमने इसमें विनेगर भी ऐड किया है तो थोड़ी सी खटास उसकी भी आती है, तो काफ़ी अच्छा लगता है। तो आप लोगों को रेसिपी अगर हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। फिर से मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय, थैंक यू.